Very good evening class, जल्दी से आएंगे फटाफट स्टार्ट करते हैं। A very good evening to all of you, very good evening. चलिए, मैं आपका मेंटर एंड दोस्त होस्ट संजय कुमार यहाँ पे आप सभी का स्वागत करता हूँ महेंद्र का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पर कहीं ना कहीं हम लोग एक सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। इस सीरीज़ में हम लोग क्या क्या कवर कर चुके हैं, इस सीरीज़ में हम लोग ज्योग्राफी में, वर्ल्ड ज्योग्राफी में मैप सीरीज़ को लेकर चल रहे हैं और मैप सीरीज़ के साथ में ये थर्ड पार्ट है। थर्ड पार्ट क्यों है? क्योंकि सर इसके पहले आपने दो यहाँ पर सीरीज़ कवर अप करा चुके हैं, ठीक है, जो कि एमसीक्यू के साथ में मैंने कहा था इसके लास्ट में मैं एमसीक्यूज लेके आऊँगा। तो इस सीरीज़ में हम लोग बात कर रहे थे किसके बारे में। सबसे पहले हम लोगों ने बात किया था पार्ट वन पे, देन हम लोग पार्ट टू पे बात कर चुके हैं और पार्ट टू के बाद में हम लोग पार्ट थर्ड पे आज बात करेंगे। अच्छा, ये part third, part two, part one है क्या, चलो देख लेते हैं इसको ज़रा। इसके पहले हम लोगों ने यहाँ पे कॉन्टिनेंट के बारे में देखा था। सबसे पहले मैंने आपको यहाँ पर क्या बताया था, सबसे पहले मैंने यहाँ पर आपको ये बताया था कि कॉन्टिनेंट कितने तरह के होते हैं। कोई रिवीजन ले लेते हैं। तो कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट की थ्योरी बताई थी जो कि अल्फ्रेड वैगनर ने दी थी यहाँ पर 1912 में, 1912 में दी थी। उसके बाद मैंने क्या बताया, एक, एक सुपर कॉन्टिनेंट था जिसका नाम था पेंजिया, उसके चारों तरफ पेंथलासा नाम का ओशियन जो था वो चक्कर काट रहा था। जो उनकी बुक थी उसका नाम क्या था, the origin of continent and ocean. Simple सी बात है, ये बुक थी, इन्होंने ये बुक लिखी थी। इन्होंने ये बताया कि जो आज हमें इतने सारे कॉन्टिनेंट दिखाई दे रहे हैं, कॉन्टिनेंट पर ही चर्चा कर रहे हैं हम लोग, कॉन्टिनेंट जो दिखाई दे रहे हैं उन सभी कॉन्टिनेंट में यहाँ पर इंपॉर्टेंस क्या थी और इंपॉर्टेंस के बाद में इन कॉन्टिनेंट में यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ओल्डर टाइम में किस तरह से ये कॉन्टिनेंट थे। चलिए देख लेते हैं इनके बारे में ज़रा। तो अल्फ्रेड वैगनर थे, इन्होंने बहुत सारी थ्योरीज दी इनके बनने की। इन्होंने कहा कि टाइडल फोर्स के कारण ये अलग हुए होंगे, या यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगा होगा, यहाँ पर बॉयंसी को यहाँ पर लगा होगा। तो फिर उन्होंने बताया कि जैसे जो यहाँ पर कॉन्टिनेंट था जिसका नाम था क्या, पेंजिया, वो दो पार्ट में बढ़ गया। एक तो लॉरेशिया में बढ़ गया जिसको अंगारा लैंड बोला गया, और जो कि गोंडवाना बन गया जो कि आपका गोंडवाना लैंड बोला गया। उसके बाद हम लोग जब बात करते हैं लॉरेशिया की, तो इसमें North America, South North America, Europe, North Asia, China, Mongolia और रशिया वाला पार्ट आ जाता है, ठीक है। फिर यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं गोंडवाना से Africa, South South America, Antarctica, Australia, South Asia, खास करके पेनिनसुलर इंडिया, ऐसा वाला पार्ट जो पेनिनसुलर इंडिया है ना, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट जाके यूरोप प्लेट से टकराती है और टकराने के बाद ही यहाँ पर क्या बनता है, ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा ऊंचा पर्वत जिसको हम लोग हिमालय के नाम से जानते हैं। I hope you remember this, मैं ये सब बता चुका था। तो आपको रिवीजन ले लेते हैं, फिर उसके बाद में चीज़ों को लिखते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर आप लोगों ने ये पेंजिया वाला प्लेट बताया था, प्रॉपर वे में मैंने चीज़ों को बताया, ठीक है। फिर कॉन्टिनेंट का एरिया वाइज बताया था, एशिया सबसे यहाँ पर अगर क्या है भाई सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है एरिया वाइज, ठीक है। और पॉपुलेशन वाइज भी अगर बोलोगे तो चाइना और इंडिया की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, अगर आपको पता होगा, ठीक है। दोनों ही टॉप कंट्रीज़ हैं पॉपुलेशन के हिसाब से, तो ये पॉपुलेशन वाइज भी कैसा है, सबसे हाईएस्ट है। उसके बाद यहाँ पे Africa, North America, South America, Antarctica, Europe and Australia. तो हम लोगों ने अभी तक यहाँ पर कंप्लीट कर चुके हैं, एशिया कंप्लीट कर चुका है, ठीक है, अफ्रीका कंप्लीट कर चुके हैं नॉर्थ अमेरिका कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम साउथ अमेरिका कवर करेंगे और आपका एंटार्क्टिका कवर करेंगे और थोड़ा बहुत यूरोप कवर करेंगे। तो फिर लास्ट में हमारा ऑस्ट्रेलिया बच जाएगा। तो ये सीरीज़ जो है उसमें हमारा एक पोर्शन कॉन्टिनेंट्स कवर हो जाएगा। फिर हम लोग लेके चलेंगे यहाँ पर क्या ओशन पे बात कर रहे होंगे। तो I hope I am perfectly audible. तो फटाफट काम करिएगा, फटाफट एक काम करिएगा, वीडियो को क्या करिएगा यहाँ पर शेयर करिएगा as much as you can, ठीक है। कंटेंट आपको समझ में आएगा तो ही आप उसको क्या करेंगे, ठीक है, स्प्रेड करेंगे। तो आप खुद समझिएगा, खुद ही जज करिएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं जरा। हम लोग एक बार यहाँ पे फिर से देख लेते हैं एशिया को लेकर। एशिया को लेकर हम लोगों ने बहुत सारी बातें करी हैं। एशिया ये पूरे वर्ल्ड का मैप है, पूरे वर्ल्ड को मैप में अगर हम देखते हैं तो ये हमारा नॉर्थ अमेरिका है, यहाँ पर हमारा साउथ अमेरिका आ जाएगा और सबसे बड़ा ये एशिया आ जाएगा। एशिया और यूरेशिया यहाँ पर मिलते हैं क्योंकि ये इसको सेपरेट करने के लिए यहाँ पर एक रेंज चल रही है जिसको बोलते हैं कौन सा, Ural, Ural mountain, Ural mountain, sorry क्या बोलते हैं सर इसको, यूराल माउंटेन, ठीक है, जो इस तरफ एशिया को अलग करता है और इस तरफ यूरोप को अलग करता है, ये हमें बताना चाहिए। उसी के साथ साथ में यहाँ पर कैस्केड माउंटेन है और यहाँ पर कैस्पियन सी और यहाँ पर क्या हो जाता है sir, black sea. Black sea के साथ में यहाँ पर क्या है सर, ठीक है, फिर मेडिटेरेनियन सी आता है इसी, और यहाँ पर जिब्राल्टर स्ट्रेट आ जाता है। तो इसके हिसाब से हमारा ये पूरा पूरा एशियन कॉन्टिनेंट अलग हो जाता है किससे, यूरोप महाद्वीप से। दूसरी हम हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर मिलेगा कि आपको हॉट डेजर्ट, ठीक है, हॉट डेजर्ट आपको अफ्रीका मिलेगा। पहले एशिया में बात कर लेते हैं, ठीक है, कैस्पियन सी लार्जेस्ट लेक है दुनिया की सबसे बड़ी। फिर यहाँ पर हिमालय है और हिमालय क्या बात करता है यहाँ पे, सबसे हाईएस्ट माउंटेन की बात करता है जो कि कौन सा है, माउंट एवरेस्ट, आठ आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर। चलिए क्लियर हो गए यहाँ तक। फिर यहीं पर सबसे डीपेस्ट ट्रेंच भी है जिसको क्या बोलते हैं, चैलेंजर पॉइंट, जो कि ग्यारह हज़ार एक कितना तैंतीस मीटर की डेप्थ पे है। फिर दुनिया का सबसे बड़ा यहाँ पर क्या मिल जाता है आपको, आर्कीपिलागो मिल जाता है। सत्तर, यहाँ पे सत्तर हज़ार से ज़्यादा आइलैंड ग्रुप है। आर्कीपिलागो क्या होता है सर, ग्रुप ऑफ आइलैंड को बोला जाता है, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। और लार्जेस्ट आइलैंड देखा जाए तो ग्रीनलैंड है जो कि यहाँ पर आपको मिलेगा, ठीक है, अटलांटिक सी में। कल ही हम लोगों ने अटलांटिक सी के बारे में बात करी थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पे आगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर सारे सारे कॉन्टिनेंट को कवर अप कराया था कि किस तरीके से ये कॉन्टिनेंट चल रहे होते हैं, यूरेशिया किसको बोल रहे होते हैं। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग कॉन्टिनेंट, यूरोप किसको, एशिया किसको अलग अलग करता है, ठीक है। तो ये सारी बातें हम लोग देख चुके थे लास्ट टाइम पे। चलिए रिवाइज कर लेते हैं एक बार फटाफट जल्दी से, ठीक। एशिया में अगर हम लोग बात कर रहे थे तो एशिया में हम लोगों ने यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों पे बात किया था। एशिया पे हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ों पे बात किया था, जैसे हम लोग बात किए अरल माउंटेन पे, कैस्पियन पे, कैस्केड पे, रेड सी पे। तो यहाँ पर ये सारा सीन मैंने आपको बता दिया था। पामीर का प्लेटो बता दिया था, प्लेटो ऑफ तिब्बत बता दिया था। पामीर के प्लेटो को क्या कहा जाता है यहाँ पे, रूफ ऑफ द वर्ल्ड, ठीक है। Pamir plateaus is called as ठीक है, इसको क्या कहा जाता है सर? इसको ऐसे पुकारा जाता है क्या? Roof of the world. Roof of the world का मतलब क्या हो गया यहाँ पे? रूफ ऑफ द वर्ल्ड का मतलब दुनिया की छत। आई होप कॉन्सेप्ट क्लियर है। ये अभी रिसेंटली हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, पहले इसको क्या बोला जाता था, एशिया पैसिफिक बोला जाता था, लेकिन अब इसको कहा जाता है इंडो पैसिफिक। और अभी इंडो पैसिफिक के में आपको पता होगा जापान, ठीक है, जापान, और इधर है आपका अमेरिका, एक सेकेंड, इस साइड में आपको अमेरिका मिल जाएगा, जमान, सॉरी जापान, अमेरिका, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की यहाँ पर क्या हुई है, क्वाड की मीटिंग हुई है, आप सभी को पता है, ठीक है, क्वाड्स की मीटिंग हुई है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं। तो ये सारा पोर्शन हम लोगों ने कवर अप किया था, एज यू नो दैट मैंने पूरा बताया था आपको। एशिया में थर्टी परसेंट आपका प्रॉपर एरिया कवर अप करता है, सिक्सटी परसेंट यहाँ पे क्या है सर, मोस्ट पॉपुलेशन है दुनिया की सबसे ज़्यादा चाइना, इंडिया, देन आफ्टर क्या यहाँ पर इंडोनेशिया लार्जेस्ट है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर बताया था आपको लार्जेस्ट पेनिनसुला है, अरेबिक पेनिनसुला है, उसके बाद हाईएस्ट माउंटेन है हिमालय, यंगेस्ट माउंटेन है। फिर यहाँ पर लार्जेस्ट लेक आ जाती है कैस्पियन, सैलिनिटी के सैलिनिटी के हिसाब से सबसे ज़्यादा है। और मोस्ट सलाइन, अगर मोस्ट सलाइन की बात आ जाए, मोस्ट सलाइन की बात आ जाए, टर्किश में वाना लेक है, वाना, और एक और लेक आ जाती है डेथ सी, डेथ सी, ठीक है, इसराइल के पास में। नेक्स्ट यहाँ पर बात कर ली जाए डीपेस्ट लेक कौन सी है सर, बैकाल लेक है। फिर यहाँ पर हम लोगों ने बात किया था हाईएस्ट प्लेटो है Tibet plateau, roof of world, ठीक है। लार्जेस्ट प्लेटो कौन सा है, पामीर्स प्लेटो हो जाएगा। फिर यहाँ पर डीपेस्ट ट्रेंच क्या हो जाएगा, मरियाना ट्रेंच, ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर की इसकी हाइट सॉरी डेप्थ है, और इसमें जो पॉइंट है वो क्या कहलाता है, डीपेस्ट पॉइंट कहलाता है। तो ये वाली चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके थे, आई होप प्रॉपर वे में आपको पता लगी होंगी। फिर उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर बताया था कि यहाँ पर क्या होता है, रिंग्स ऑफ सन जो कंट्री है, सॉरी राइजिंग सन किसको कहा जाता है, जापान को कहा जाता है। लार्जेस्ट लैंडलॉक कंट्री जो है वो कौन सी है, कजाकिस्तान कौन, ठीक है, कजाकिस्तान को कहा जाता है। फिर हम लोग प्रॉपर वे में बात कर रहे थे अफगानिस्तान के बारे में। अफगानिस्तान क्या किस लिए फेमस है अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। अफगानिस्तान अभी रिसेंटली रैंक आई है हैप्पीनेस इंडेक्स, देखिए मैं आपको करंट भी थोड़ा बता देता हूँ। हैप्पीनेस इंडेक्स में अफगानिस्तान की रैंक सबसे लोवेस्ट पॉइंट पे है, कितनी है, वन फोर्टी नाइन्थ रैंक है इसकी, वन फोर्टी नाइन्थ रैंक है। तो इस बार के हैप्पीनेस इंडेक्स की मुझे एक बार बताइएगा, थीम बताइएगा और किस दिन ये पढ़ा था, वर्ल्ड हैप्पीनेस डे कब पढ़ा था, जल्दी से बताइएगा फटाफट। चलिए रिप्लाई करिए, ठीक है। फिर यहाँ पर हम लोग बात देख लेते हैं, हम लोग बात करते हैं पाकिस्तान की। तो पाकिस्तान की जब हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर मिलता है आपको सॉल्ट माउंटेन, जो कि एक प्रकार के ब्लॉक माउंटेन है, जिसको यहाँ पर भ्रंश पर्वत बोल देते हैं, ठीक है, भ्रंश पर्वत बोल देते हैं। और नहरों की यहाँ पर बात करते हैं क्या, ये सब मिलता है। चाइना, ये सब सारी बातें हो गई थी। यांगसी लार्जेस्ट, ठीक है, सबसे लार्जेस्ट मोस्ट पॉल्यूटेड। फिर श्रीलंका की बात करें, साइलोन कहा जाता है, टी के लिए बहुत फेमस है, ठीक है। तो ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे। अब उसके साथ में मैंने कहा था कि ये countries S C O, SAARC, ASEAN, RCPEC और बिमस्टेक, ठीक है, बिमस्टेक एक और ऐड कर लीजिएगा, बिमस्टेक, ठीक है। इसको जरा एक्सप्लेन करिएगा, इनके हेडक्वार्टर कहाँ पे है। A D B I, sorry sorry A D B, Asian Development Bank, A I I B, एशियन इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक, फिर यहाँ पर आता है एनडीबी, ब्रिक्स का बैंक है ये। तो अभी ब्रिक्स की मीटिंग हुई है, ब्रिक्स की मीटिंग हुई है यहाँ पर वुमेन्स को लेकर, और अभी इंडिया भी उसको क्या करेगा, ब्रिक्स, ब्रिक्स की कौन सी समिट को यहाँ पर लीड करेगा, कौन सी मीटिंग होगी, क्योंकि अगर आप मुझसे करंट अफेयर पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पर मैं सिक्स थर्टी की क्लास में आपको daily current affair A M six thirty A M में बहुत सारे क्वेश्चंस को लेकर चल रहा होता हूँ। चलिए ये बताइएगा मुझे। तो ये यहाँ पर एक एक प्रकार से मैप हो जाएगा आपका एशिया का। उससे रिलेटेड अलग हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं। पॉपुलेशन के हिसाब से कंट्रीज 48 कंट्रीज है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग बात कर लें, एशिया लार्जेस्ट है, वन थर्ड है, फिर सिक्स, ये सारी बातें कर चुके हैं, ठीक है, ये सारी बातें, ठीक है। हाईएस्ट दुनिया की दस सबसे ऊंची पीक यहीं पर मिलेगी आपको, वॉल ऑफ चाइना मिल जाएगा, दुनिया की सबसे पहली सिविलाइजेशन आपको हड़प्पन सिविलाइजेशन यहीं पर मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पर ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे, जैसा आपको पता है। इंडिया यहाँ पर लाया करता है, यहीं से हमारी क्या जाती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर करती हुई जाती है, जो कि आठ राज्यों से गुजरती है। कई बार इस बात पे मैं डिस्कस कर चुका हूँ आपसे, ठीक है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, जितना आप रिवाइज करोगे, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर की हमारी भारत की यहाँ पर क्या है, एक प्रकार से एरिया है, ठीक है, क्षेत्रफल है। दूसरी यहाँ पर बात कर लेते हैं जरा, आइए। और अगर हम लोग यहाँ पर देखिए लैंड बॉर्डर के हिसाब से, लैंड परसेंटेज के हिसाब से, तो सिर्फ और सिर्फ दो प्रतिशत हम आते हैं। यस, पूरे विश्व के कॉन्टिनेंट्स का दो प्रतिशत हिस्से में हम सिर्फ आते हैं यहाँ पे। तो मेरे हिसाब से आपको चीज़ समझ में आ रही होंगी, तो फटाफट वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और चलिए आगे बात कर लेते हैं, कमेंट करिएगा। अब यहाँ पे हम अफ्रीका को लेकर चल रहे हैं, सेकंड सेकंड लार्जेस्ट है सबसे पहली चीज़ तो। और अफ्रीका यूरोप और एशिया से कैसे अलग होता है? एशिया से अलग होता है यहाँ पर स्वेज कैनाल से और रेड सी से, ठीक। और यहाँ पर ये जो हॉर्न जैसा बन रहा है इसको बोलते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका। तो मुझे बताइएगा कितनी कंट्रीज हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका में, क्योंकि जितनी बार भी यहाँ पे क्वेश्चन किए तो स्टैटिक है। वहीं पर सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ी सिटी इसकी अल्जीरिया। और अभी रिसेंटली आपको पता होगा, फटाफट बताइएगा, आइवरी कोस्ट और ट्यूनिशिया, सॉरी तंजानिया, यहाँ के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं इनकी डेथ हुई थी, जो इनके राष्ट्राध्यक्ष थे इनके, इनकी डेथ हुई थी, ठीक है, यहाँ पर डेथ हुई थी इनकी। तो डेथ कोविड नाइन्टीन से हुई है, और यहाँ पर शायद जो आइवरी कोस्ट है उनके जो हेड थे उनकी डेथ कैंसर से हुई थी। तो मुझे इन दोनों का नाम बताइएगा। देखिए करंट का क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने यहाँ पर करंट को लेकर चला हूँ यहाँ पे, ठीक है। और तंजानिया की यहाँ पर बात कर ले तो दुनिया की सबसे, सॉरी दुनिया की नहीं, अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी यहीं पर मिलेगी आपको, जिसका नाम क्या है सर, जिसमें रहेगा माउंट किलिमंजारो, ठीक है, माउंट किलिमंजारो, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक, परफेक्टली, वेरी गुड। चलिए तो ये यहाँ पर बात, बात हम लोग कर लेते हैं। और ये वाला जो कोस्ट कहलाता है यहाँ पर, ये कहलाता है आपका कौन सा सर, ये ग्विनिया कोस्ट कहलाता है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, ये वाले हम लोग बात कर चुके थे।
तो प्रॉपर वे में हम लोगों ने देखा था यूरोप से अलग होता है, जिब्राल्टर स्टेट से, और एशिया से अलग किस प्रकार से होता है, ये सारी बातें हम लोग कर चुके हैं। चलिए आइए देखते हैं आगे। तो फटाफट रिप्लाई करना भाई, फटाफट रिप्लाई करना जो मैंने क्वेश्चन किए हैं। मैंने क्वेश्चन किया है सर यहाँ पे किसके बारे में, मैंने क्वेश्चन किया है आपसे सर आइवरी कोस्ट के बारे में। आइवरी कोस्ट के राष्ट्राध्यक्ष की डेथ हुई है अभी, और रिसेंटली किसकी डेथ हुई है यहाँ पर, ठीक है, तंजानियन प्रेसिडेंट की डेथ हुई है। तो बताइएगा, दुनिया की सबसे लंबी रिवर यहीं पे निकलती है, ठीक है, जो कि यहाँ से होके आपको यहाँ पे बोला जाए तो लेक विक्टोरिया से होते हुए ये प्रॉपर वे में चली जाती है इजिप्ट में, और इसीलिए इसको कहा जाता है इजिप्ट का आशीर्वाद, या कहा जाता है इसको the blessings of the Egypt, ठीक है, क्योंकि इस एरिया में बहुत सारी ग्रीनरीज लेके आती है। आपको पता होगा यहीं पर मिस्र की सभ्यता फली फूली थी। ये मेडिटेरेनियन सी आपको दिखाई देगा, मेडिटेरेनियन सी के पास में बहुत सारी है, और यहाँ पर स्वेज कैनाल है जो कि अंग्रेजों के टाइम पे बनाया गया था। इधर क्या था कि पूरे यूरोपियंस पूरे कॉन्टिनेंट को पार करने के बाद में यहाँ इंडिया आते थे, फिर यहाँ पे इसको डेवलप किया गया। चलिए यहाँ तक क्लियर है, वेरी गुड, यहाँ तक सारी बातें हम लोग कर चुके हैं, ठीक है। ये सारी बातें मैं कर चुका था लास्ट टाइम पे, तो अभी मैंने जो डिस्कस किया है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक रिवीजन पर्पस पे आपको बताया है, ताकि काफ़ी लंबा समय हो गया था इस सीरीज़ को, ठीक है, इस सीरीज़ को काफ़ी लंबा समय हो गया था, आई थिंक जनवरी वनवरी में आई थी, ठीक है। हम्म, चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं। अब एशिया के बारे में बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा सर, 21% एरिया है, पॉपुलेशन 30% है, और पुअरेस्ट कॉन्टिनेंट बोल देते हैं इसको। अच्छा, डार्कर कॉन्टिनेंट क्यों बोल देते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे राज करते थे उन, उन्होंने एक तरीके से कलर के हिसाब से इसको बोल दिया। लेकिन डार्कर कॉन्टिनेंट एक इसकी और डेफिनेशन दी जाती है कि यहाँ पर बहुत सारे मिनरल्स क्या हैं दबे हुए हैं, उनको एक्सप्लोर नहीं किया जा चुका है, क्योंकि देखो बहुत सारी कंट्रीज़ हैं वहाँ पर आपस में खुद के गृह युद्ध चल रहे हैं, ठीक है ना। तो माउंट किलिमंजारो इसकी सबसे ऊंची हाइट है, और यहीं पर हम लोग बात कर लेते थे क्या, कर्क रेखा पर बात कर रहे होते थे। मैंने कहा था कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट इकलौता ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पर तीनों जो मुख्य आपकी जो लैटिट्यूड है, जैसे कि आपको इक्वेटर, दूसरा क्या हो जाएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, तीसरा हो जाएगा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, मतलब कि आपका भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, और उसके बाद में आ जाती है या सर यहाँ पर मकर रेखा। तो ये दो, ये तीनों यहाँ पर इसको कट करती हुई जाती है। उसके अलावा मैंने ये बताया था नॉर्थ में आपको क्या मिलेगा, नॉर्थ में आपको यहाँ पर सहारन डेजर्ट मिलेगा जो कि बड़ा फेमस है। उसके बाद यहाँ पे सलहाल, ठीक है, साहिल मिलता है, इसको सवाना बोल देते हैं बेसिकली, ये सवाना वाला एरिया है, ग्रासलैंड वाला एरिया है, साहिल मिलता है बीच में, ग्रासलैंड वाला एरिया। और फिर यहाँ पर डेजर्ट मिलेगा, कोल्ड डेजर्ट, नामीबिया। नामीबिया क्या है सर, एक कोल्ड डेजर्ट है, यहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है, नामीबिया क्या है, एक कोल्ड डेजर्ट है। और वहीं आप कालाहारी डेजर्ट जो है वो एक हॉट डेजर्ट है। फिर सबसे साउथ में आते हो तो यहाँ पर एक कंट्री दिखती है साउथ अफ्रीका, आपको पता होगा, किम्बरलेट माइन, ठीक है, और डायमंड आपको मिलता है। अगर साउथ अफ्रीका की बात करी जाए तो यहीं पर एक, एक इसकी सिटी है जिसको वो कहा जाता है गोल्ड कैपिटल, ठीक है, कैपिटल ऑफ गोल्ड। फटाफट मुझे बताइएगा किसको कहा जाता है capital of gold? Capital of gold किसको कहा जाता है, जल्दी से बताइएगा, फिर आगे बात करते हैं यहाँ पे। इसके बाद हम लोग चर्चा करते हैं जरा। तो ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कितने देश आते हैं मैंने आपसे पूछा, तो चलिए एक बार एक बार रिपीट करके बता भी देता हूँ आपको कितने देश आते हैं। देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आपका इथोपिया, इरिट्रिया, ठीक है, सोमालिया, ये और डिबूती, ये चार देश आते हैं, ये ध्यान रख लेना। ये चार ही देश हैं जो किसमें आते हैं, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आते हैं। कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है, ये वाला पोर्शन जो आपको मैंने बताया है, ठीक है, कई बार इस पर क्वेश्चन आ चुका है, अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा। उसके बाद मैंने रिवर्स के बारे में पूछा था आपको, ठीक है, ये सारी बातें हम लोग बता चुके थे, पूरी पूरी बातें कर चुका था। इथियोपिया, चीता, एंटीलोप, यहाँ पर सब दिखते हैं ये, ठीक है। अब हमारा जो क्वेश्चन था यहाँ पे, आ, हाँ, पेट्रोलियम प्रोड्यूस के लिए बहुत फेमस है मोरक्को, मेज के लिए यहाँ पर है, क्लोव्स आपको बहुत ज़्यादा, ठीक है, मिलते हैं। हाईएस्ट पॉपुलेशन नाइगर की आपको पता होगा, अगर नाइगर की सबसे ज़्यादा क्या है, हाईएस्ट पॉपुलेशन है यहाँ पे, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर है। जोहान्सबर्ग, ठीक है, गोल्ड के यहाँ पर कैपिटल रिजर्व काफ़ी ज़्यादा है, किम्बरले डायमंड मिलता है यहाँ पे, सोमालिया, इरिट्रिया, ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे। चलिए अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे किसकी, अब हम लोग बात करेंगे किसकी, नॉर्थ अमेरिका की। इसमें भी काफ़ी हद तक हम लोग बात कर चुके थे नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका में थर्ड यहाँ पर हम लोगों ने देखा था, ठीक है, थर्ड एरिया है, फोर्थ पॉपुलेशन है, प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली बदले हैं, आप बताइए फटाफट, ठीक है। फिर ये सारी बातें हो चुकी थी, हम लोगों ने होम्स के बारे में जान लिया था, कैनेडियन शील्ड के बारे में जाना, जो कि आपका क्या थी, इग्नियस रॉक हुआ करती थी। फिर बरमुडा ट्रायंगल के बारे में जाना, ठीक है, और यहाँ पर ये पनामा जो एस्थमस है उसके बारे में भी जाना था। चलिए आगे बात कर लेते हैं। ये सारी बातें हम लोगों ने करी थी, प्रॉपर वे में हम लोगों ने बात किया था। Hudson Strait, Davis Strait, Bering Strait, discoverer कौन था 1498 में रेड इंडियंस के यहाँ पर, सॉरी कोलंबस आया था, बिस्पियो कोलंबस, ठीक है जी। अब यहाँ पर इनका नाम अमेरिका किसके द्वारा रखा गया है मुझे ये बताइएगा आप। आई होप यहाँ तक क्लियर है। प्रॉपर वे में हमें जीडीपी के बारे में बात कर चुका था, प्री कोविड मैंने जीडीपी बताई थी क्या, 21 ट्रिलियन डॉलर्स, और चाइना की कितनी थी सर, 14 ट्रिलियन डॉलर्स, और इंडिया कितनी थी, 1.2 ट्रिलियन डॉलर्स। इसके पे हम लोग बात कर चुके थे, आई होप, ठीक है। और दुनिया की सबसे बड़ी लेक की अगर मैं बात कर दूं यहाँ पे, दुनिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक, ठीक है, फ्रेश वाटर लेक आपको कहाँ पर मिलेगी। देखिए ये जो सीरीज चल रही है ना, ये आपको पूरा मैप बताएगी, वर्ल्ड मैप, तो इसीलिए इस सीरीज को क्या करिए, as much as you can spread करो, ताकि काफ़ी हद तक जो मैप की आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सके, ठीक है। मैप जितना प्रैक्टिस करोगे उतना बेहतर आएगा। चलिए हम्म, यहाँ पर आपको हवाईयन, हवाईयन आइलैंड्स मिल जाते हैं। ये एलूशियंस आइलैंड है, एलूशियंस आइलैंड आपको यहाँ से रशिया से, रशिया को टच करते हुए दिखेंगे आपको, और यहीं पर आपको दिखेगा क्या, यहाँ पर आपको बैरिंग स्ट्रेट दिखेगा, ठीक है, बैरिंग स्ट्रेट, ठीक है, जहाँ से international date line, international date line pass होती है। आपको ये बात पता होनी चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण है।
फिर यहीं पर नोवा स्कॉटिया है, जहाँ पर दुनिया की सबसे हाइटेड, दुनिया की सबसे ज़्यादा हाइट की, ठीक है, दुनिया की सबसे ज़्यादा हाइट की टाइड्स आती हैं। इट्स ऑलमोस्ट क्या, कितना 18 मीटर की हाइट। अगर इंडिया में बात कर लें तो ये कहाँ पर आती है, इंडिया के गल्फ ऑफ खंबट में आती है, ठीक है, यहीं पर गल्फ ऑफ कांडला जिसको बोल देते हैं यहाँ पे खंबट, ठीक है, तो यहाँ पे आती है अबाउट सिक्स मीटर की हाइट की आती है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर मीटर एक मीटरॉइड गिरा था जिसकी वजह से ये शेप आया, ठीक है, बरमूडा ट्रायंगल भी, ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे, ठीक है। तो ये सारी बातें हम लोगों ने बात कर ली थी। न्यूयॉर्क में क्या है, स्काई स्क्रैपर्स कहा जाता है, शिकागो किस लिए जाना जाता है, यहाँ पर मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो कौन सा है, तो ये सारी बातें हम लोग कर चुके थे। चलिए आगे हम लोग बात करेंगे, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट हो चुका है न्यू आज, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जरा, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात करते हैं जरा, चलिए आइए। ठीक, ओल्डेस्ट, एक सेकेंड, हम्म, ये बता रहे थे, इस पर बात कर रहे थे हम लोग। तो ओल्डेस्ट कॉन्सेप्ट, ओल्ड कॉन्सेप्ट यहाँ पर बात करते थे, जो ओल्ड कॉन्सेप्ट है और न्यू कॉन्सेप्ट है, इन दोनों को लेके चलेंगे। अब हमारा जो कॉन्टिनेंट है वो है आपका important South American continent. South American continent की अगर मैं बात बोलूँ, ये किससे जुड़ा हुआ है? नॉर्थ अमेरिका से जुड़ा हुआ है। नॉर्थ अमेरिका किससे जुड़ा हुआ है, किस चीज़ से जुड़ा हुआ है? ये है एस्थमस। इसको कौन से एस्थमस बोला जाता है? पनामा, ठीक है। इसके ईस्ट साइड पर आपको अटलांटिक ओशन दिखेगा, जो कि one of the busiest ocean है और एस शेप का ओशन था, ठीक है। और इसके वेस्ट साइड पर आपको दिखेगा क्या? पैसिफिक ओशन। और यहाँ से अगर मैं आपसे बात बोल रहा हूँ, यहाँ से लेकर इस तरीके से एक पूरी पूरी तरीके से यहाँ पर क्या चलता है, माउंटेन रेंज चल रही होती है। ये प्रॉपर पैरेलल माउंटेन रेंज चल रही होती है, जो कि दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन चेन है, जिसको क्या बोल देते हैं हम लोग, इसको हम लोग बोल देते हैं यहाँ पर क्या, एंडीज। एंडीज दुनिया की सबसे ज़्यादा लॉन्गेस्ट माउंटेन चेन है। आई होप ये परफेक्टली चीज़ें क्लियर हो रही होंगी आपको। चलिए फटाफट बताइएगा यहाँ तक, हम्म, प्रॉपर वे में आगे चलते हैं भाई। वेरी गुड, आइए। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या हो जाती है, अगर यहाँ पे देखा जाए अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना बोलीविया, अभी रिसेंटली बोलीविया से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। यहाँ के राष्ट्राध्यक्ष को यहाँ पर क्या किया गया, जेल में भेज दिया गया है। क्यों भेज दिया गया, जरा क्वेश्चन बताना मुझे, ठीक है। करंट अफेयर पढ़ते रहेंगे, चीज़ें आती रहेंगी आप सभी को इसी प्रकार से। चलिए नेक्स्ट, अगर हम लोग बात करते हैं मोस्ट एक्टिव वॉल्केनोज, दुनिया के सबसे मोस्ट एक्टिव वॉल्केनोज आपको यहीं पे दिखाई देंगे। दुनिया के मोस्ट एक्टिव वॉल्केनोज आपको यहीं दिखाई देंगे। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे कैटापॉक्सी, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है, दिख रहा होगा आपको कैटापॉक्सी। और यहीं पे आपको दिखेगा ओजास डेल सलाडो, क्या दिखेगा यहाँ पे, ओजास डेल सलाडो यहीं पे मिलेगा, ठीक है, जो कि सबसे ज़्यादा हाइटेड है। कैटापॉक्सी की बात करी जाए, ठीक है, मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो की कैटेगरी में आता है, मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो, सबसे ज़्यादा ज्वलंत, ठीक है, ज्वलंत ज्वालामुखी है भैया, सबसे ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है, सक्रिय बोल सकते हैं यहाँ पर, सक्रिय ज्वालामुखी है, क्लियर। फिर यहाँ पर ओजास डल सलाडो है, हाइटेड है। इस तरीके से यहाँ पर बात करें जो एंडीज़ है, जो जो एंडीज़ रेंज चल रही है पूरी तरीके से, ये पूरा का पूरा माउंटेन रेंज तो है, दुनिया के सबसे लंबे माउंटेन रेंज है, लेकिन सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको वॉल्केनोज भी मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा रिंग ऑफ फायर में मिलेंगे, वो अलग पोर्शन है। चलिए आगे बात कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक। चलिए इंपॉर्टेंट बात करते हैं। The world largest river volume के हिसाब से दुनिया की सबसे लार्जेस्ट रिवर आपको मिलेगी वॉल्यूम के हिसाब से, जो कि क्या है सर, यहाँ पर कौन सी रिवर है सर, अमेजॉन, ठीक है, अमेजन रिवर है। और आपको पता होगा ब्राज़ील जो अभी रिसेंटली, ठीक है, जिसकी यहाँ पर क्या है, अमेजोनिया सेटेलाइट को, अमेजोनिया सेटेलाइट को हम लोगों ने क्या किया है, अमेजोनिया सेटेलाइट वन को यहाँ पर क्या किया है हम लोगों ने, ध्यान सुनना, अमेजोनिया सेटेलाइट वन को क्या किया है, इसरो के थ्रू, इसरो के थ्रू हम लोगों ने क्या किया है, स्पेस में दाखिल करवाया है, ठीक है। यहाँ पर और भी बहुत सारी सेटेलाइट थी, ठीक। तो यहाँ पर क्या बात कर लेते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी जो रिवर है वो कौन सी है, अमेजन रिवर है। कहाँ पर मिलेगी आपको, ब्राज़ील में ज़्यादातर एरिया कवर करती है, यहीं पर आपको, ठीक है, ठीक। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है सभी को। हम्म, अमेजन, अमेजन रेन फॉरेस्ट भी मिलेंगे आपको बहुत बड़े बड़े, ठीक है, जिनको कहा जाता है क्या, अमेजन रेन फॉरेस्ट। और इन रेन फॉरेस्ट की अगर हम लोग बात करते हैं, इनको कहा जाता है वर्ल्ड्स लंग्स, ठीक है, दुनिया के लंग्स भी कहा जाता है इनको, फेफड़े भी कहा जाता है, ठीक है, वर्ल्ड लार्जेस्ट लंग बोला जाता है इसको, ठीक है। लंग्स क्यों? क्योंकि दुनिया के सबसे बड़े पेड़ ही यहाँ पे, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर क्या होता है कि about twenty to thirty percent oxygen जो है एनवायरनमेंट में रिलीज करने का काम कौन करते हैं, यही पूरा का डेंस, डेंस फॉरेस्ट करते हैं। और आपको पता होगा कि यहाँ पर अभी रिसेंटली क्या हुआ था सर, फॉरेस्ट फायर हुआ था, ठीक है। और हमारे भारत में अभी रिसेंटली कहाँ पर हुआ है जरा बताना मुझे, कमेंट बॉक्स में बताना, हमारे भारत में अभी फॉरेस्ट फायर कहाँ पे हुआ है, ठीक है, फॉरेस्ट फायर। दुनिया का सबसे अगर यहाँ पर बोला जाए सबसे हाइटेड, सबसे हाइट वाली यहाँ पर क्या है सर, वाटरफॉल है, जिसको बोलते हैं सर एंजल वाटरफॉल। इंडिया में अगर वही हम बात करते हैं, देखो कंपेयर करना बहुत जरूरी है। इंडिया में अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे कौन सा हो जाता है सर, जोग वाटरफॉल, जोग वाटरफॉल या जिसको गैरू सप्पा वाटरफॉल भी बोल देते हैं, ठीक है, गैरू सप्पा वाटरफॉल भी बोल देते हैं, ये आपको मिलेगा। फिर यहाँ पे दुनिया के सबसे बड़े बड़े स्नेक्स मिलते हैं लाइक एनाकोंडा एंड, ठीक है। दैट आफ्टर यहाँ पे बात करी जाए मोस्ट एक्टिव वॉल्केनो भी मिलेंगे आपको, जैसे मैंने अभी बताया आपको कैटापॉक्सी, ठीक है, माउंट किम्ब्रजो। और फिर यहाँ पर हम लोग बात करें इसी कॉन्टिनेंट मिलेगा आपको। लार्जेस्ट यहाँ पर प्रोडक्शन कौन कर रहा है, ब्राजील। ब्राजील किस चीज़ का प्रोड्यूसर है यहाँ पे, कॉफ़ी का। उसके साथ मैं एक बार बताता हूँ, एक और बात बताता हूँ आपको मैं, दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल का भंडार किसके पास में है, ये शायद हम लोग बात कर चुके थे। दुनिया की सबसे ज़्यादा ऑयल का भंडार किसके पास में है, यहाँ पे वेनेजुएला के पास में है। वेनेजुएला के पास में है, लेकिन ये निकाल नहीं सकता है, बहुत सारे सैंक्शंस लगे हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। अभी शायद इन्होंने वन बिलियन या वन मिलियन के नोट यहाँ पर लेकर आए हैं। एक बार चेक कर लेना, ठीक है। सोचिए इतना डिमोनेटाइजेशन कर दिया गया है यहाँ पे, और यहाँ पे करीबन करीबन पाँच से छः रुपए के आसपास आपको पेट्रोल पर लीटर मिल जाएगा। ऑब्वियसली बात है, प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा खरीद ही नहीं रहा है कोई बाहर, समझ में आया। और भाई हमारे यहाँ भारत में देख लो, आसमान छू रहे हैं, ठीक है। चलिए ये आपको क्या दिख जाएगा, ये है आपका waterfall, Angel waterfall. I hope आपको दिख रहा होगा एंजल वाटरफॉल। चलिए बहुत मैस्मराइजिंग जगह है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर बात कर लेते हैं आगे। दुनिया की सबसे लार्जेस्ट सॉल्ट लेक यहीं पर आपको मिलेगी, ठीक है, सलार डी उनी, ठीक है, यहीं पर साउथ अमेरिका में मिलेगी। अगर यहाँ पर बोले सबसे हाइटेड, ठीक है, दुनिया की सबसे हाइटेड और बोटेबल, जिसको बोटिंग की जा सकती है, ठीक है, बोटेबल बोटिंग करी जा सकती है, बोट चलाई जा सकती है, उसके यहाँ है टिटिसिया, टिटिकाना, ठीक है। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि कहाँ पर आपको मिलेगा, किस देश में मिलेगा। आफ्टर हिमालय, हिमालय के बाद एंडीज जो है सबसे सेकंड हाईएस्ट यहाँ पर आपको मिलेगी, हाइटेड। यंग फोल्ड माउंटेन है, ये भी एक प्रकार का, जिसमें अकांकागुआ जो है हाईएस्ट पीक है। ये ध्यान रख लेना, अकांकागुआ कई बार पूछा जा चुका है आपसे, हाईएस्ट पीक, ठीक है, एंडीज के बारे में बात कर चुके हैं। उसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो दुनिया में सबसे ज़्यादा यहीं पर लिथियम की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है, लिथियम के डिपॉजिट्स काफ़ी ज़्यादा है। तो इंडिया काफ़ी हद तक प्रयास कर रहा है कि यहाँ के देशों के साथ में क्या हो पाए, थोड़ा बहुत क्या है एमओयू साइन हो पाए, किसके साथ में, जैसे कि लाइक अर्जेंटीना, पेरू, चिली, इनके साथ में, क्योंकि यहाँ पर क्या है सबसे बड़े किसके भंडार भंडार हैं सर, लिथियम के भंडार हैं। और लिथियम जो आयन है उसका यूज़ कहाँ पर होगा, आगे चल के जितनी भी आपकी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आएंगे, ठीक है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, जो इलेक्ट्रिक क्रांति होने वाली है व्हीकल के क्षेत्र में, ठीक है, वाहनों के क्षेत्र में, ठीक है, बिजली से चलने वाले वाहन जो हैं उसके क्षेत्र में, तो उसके लिए लिथियम की बहुत ज़रूरत है, ठीक है। तो काफ़ी हद तक इंडिया में हमारे पास में डिपॉजिट नहीं है। चलिए ये भी मैंने बात कर लिया। तो करंट को जितना आप इसके साथ में मिला के चलोगे ज़्यादा उतना बेहतर रहेगा। ये हम लोगों ने जोड़ लिया भाई। चलिए आगे बात कर लेते हैं मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आ, इंडिया के एंटार्क्टिक मिशंस भी है, इंडिया के एंटार्क्टिक मिशंस भी है। तो ये क्या हो जाएगा सर आपका एंटार्क्टिका। एंटार्क्टिका के बारे में यहाँ पर बोला जाए, इसको इसको क्या कहा जाए सर, फिफ्थ लार्जेस्ट ओशन है, सॉरी फिफ्थ लार्जेस्ट यहाँ पर क्या है, फिफ्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है दुनिया का अकॉर्डिंग टू एरिया। और यहाँ पर आपको देखा जाए तो बहुत सारे एरियाज दिखेंगे आपको, ठीक है, यहीं पे जस्ट मिलता हुआ। इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, बीच में इस तरीके से, इस तरीके से बीच में क्या होता है, यहाँ पे एक रिज जाती है जिसको यहाँ पर बोल देते हैं ट्रांस एंटार्क्टिकन रेंज, ठीक है, मतलब इस तरीके से पहाड़ों की एक रेंज चलती है इस तरीके से, यहाँ पर आपको ट्रांस, तो ये दोनों पार्ट में अलग अलग पार्ट देती है। एक तो ये हो जाता है आपका सदर्न एरिया और ये हो जाता है आपका वेस्टर्न एरिया। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है सभी को, ठीक है। और इस तरफ आपको इंडियन ओशन मिलेगा, यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन ओशन मिलेगा, तो ये बहुत सारे ओशन यहाँ पर दिखते हैं आपको। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात अगर यहाँ पे क्या है, 99 परसेंट यहाँ का जो एरिया है कवर्ड है। किस चीज़ से कवर्ड है? आइस से कवर्ड है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, पॉइंट है ये, ठीक है। इसको व्हाइट कॉन्टिनेंट भी बोला जाता है। इसको व्हाइट कॉन्टिनेंट क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली बात है आइस कैप्स हैं, ठीक है, ग्लेशियर्स हैं, इनकी वजह से क्या होता है, इनको क्या बोला जाता है यहाँ पर व्हाइट कॉन्टिनेंट के नाम भी दिया जाता है, ठीक है। श्वेत महाद्वीप के रूप में भी जाना जाता है इसको, व्हाइट कॉन्टिनेंट श्वेत महाद्वीप के रूप में। आई होप यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। इसको ऐसा कहा जाता है साइंटिफिक साइंटिफिक कॉन्टिनेंट भी कहा जाता है। क्यों साइंटिफिक कॉन्टिनेंट कहा जाता है इसको? क्योंकि दुनिया की सबसे ज़्यादा यहाँ पर देखिए जो भी आप रिसर्च करते हो, कैसी सर यहाँ पर, ठीक है, एक होती है क्रायोजेनिक, ठीक है, क्रायोजेनिक रिसर्च, जो कम टेम्परेचर में, लो टेम्परेचर में जितनी भी स्टडीज़ हो सकती हैं, चाहे लो टेम्परेचर में रहने वाले जितने भी आपके पेड़ पौधे हों, या फिर यहाँ पर बात कर लिया जाए कि हम लोग जैसे हाइट में बढ़ते हैं, यहाँ पर पुराने समय में कैसा किस तरीके से बिहेव कर रहा था, ठीक है, तो लो टेम्परेचर में होने वाली सभी जांच परखें की लैब यहीं पर बनाई गई है, ठीक है। अब इसकी अगर हम लोग बात बोल लें, ठीक है, पहली बार जो इसको डिस्कवर किया, फर्स्ट टाइम जो किया, इसको एफर्ट किया, डिस्कवर किया, किसने किया, बहुत इंपॉर्टेंट है, जेम्स कुक ने। जेम्स कुक ने किया, और जो कि कब किया था सर, 1773 में किया था। आई होप पॉसिबली ये चीज़ समझ में आ रही होगी। फिर यहीं पे अगर हम बात कर लेते हैं, सेकंड टाइम यहाँ पर कौन गए थे, यहाँ पर विलिंग सॉसर, ठीक है, कौन पहुंचे थे यहाँ पर, विलिंग सॉसर पहुंचे थे। कब पहुंचे थे, 1812 में, 1812 में यहाँ पर पहुंचे। उसके बाद बहुत सारे लोग यहाँ पर पहुंचते गए। तो मुझे ये बताइएगा साउथ पोल पे अभी तक कौन पहुंचा है, साउथ पोल पे कौन पहुंचा है यहाँ पे, ठीक है, एंडरसन एंड स्कॉट नाम लिखा हुआ है यहाँ पे वैसे तो, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमारे लिए जानने योग्य क्या बात है, हमारे लिए जानने योग्य ये बात है सबसे इंपॉर्टेंट क्या, इंडियन आर्कटिक एंटार्क्टिक मिशन, इनके बारे में मैं बात करूंगा पहले, चलो बात कर लेते हैं यहाँ पे थोड़ी और, थोड़ी और क्या बात करते हैं यहाँ पे अगर हम देखें तो इस प्रकार से होता क्या है, जैसे मान लीजिए आपको मैंने बताया हुआ है कि ये हमारा एक प्रकार से सूर्य के चारों तरफ हम चक्कर लगाते हैं, इसको बोलते हैं रोटेशन, ठीक है। यहाँ पर है हमारा सूर्य और यहाँ पर क्या है, हम पृथ्वी है हमारी, ठीक है। ये तो इस दूरी को हम लोग क्या बोल देते हैं, इस दूरी को हम लोग बोलते हैं सर एपेलियन, याद आया कुछ? हाँ बता चुके हैं हम लोग, ठीक, बात कर चुके हैं इस पर। इसको बोलते हैं सर पेरीहेलियन, इसको बोलते हैं यहाँ पर अपसौर्य हिंदी में, इसको बोलते हैं उपसौर्य। तो यहाँ पर हमारी पृथ्वी जो है वो टिल्टेड है, टिल्टेड है यहाँ पे पृथ्वी हमारी, वो भी कितने हिस्से में, यहाँ पर आपको पता होगा 23 एंड हाफ, ठीक है, 23 एंड हाफ। तो ये वाला जो रेंज चल रही होती है, ठीक है, यहाँ पे ठीक, अब होता क्या है, सीधे होने की वजह से प्रकाश सीधे सीधे कहाँ पर पड़ता है, प्रकाश पड़ता है आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पे। तो दूर होने के बावजूद जो हमारा नॉर्दर्न कॉन्टिनेंट है और नॉर्थ पोल है, जो हमारा नॉर्दर्न कॉन्टिनेंट है, ये वाला कॉन्टिनेंट और नॉर्थ पोल है, नॉर्थ पोल पे तो सिक्स मंथ क्या होता है सर, सिक्स मंथ यहाँ पर क्या होता है, डे होता है। और वहीं पीछे होने की वजह से साउथ पोल पे, साउथ पोल पे क्या होता है सर, नाइट। तो अभी साउथ पोल पे क्या हो रहा होगा, वहाँ पे क्या हो रहा होगा, क्षितिज पे सूर्य दिख रहा होगा। कहने का ये मतलब है कि नाइट होगी अब छः महीने के वहाँ पे, ठीक है, शुरू हो जाएगी। और फिर यहीं पे हम लोग बात करते हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पीछे होता है तो यहाँ पर भले ही सूर्य पास में होता है लेकिन सूर्य की किरणें सदर्न हेमिस्फीयर पर पड़ती हैं, मतलब दक्षिणी गोलार्ध पर पड़ती हैं। तो यहाँ पर क्या कहलाता है, ध्यान सुनना, यहाँ पर जो होता है ना, ये नीचे की ओर अगर आप देखोगे तो इधर तो होता है क्या सर, विंटर्स। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है सर, विंटर्स होते हैं। सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होते हैं सर, यहाँ पर आपको दिखेंगे क्या, समर्स। कहने का मतलब यहाँ पर शरद ऋतु चलती है भैया, और यहाँ पर क्या चलती है, ग्रीष्म ऋतु। क्लियर। और वहीं पे अगर हम लोग बात कर लें कि यहाँ पर क्या होता है, डे चल रहा होता है, सिक्स मंथ का डे होता है अंटार्कटिका में। वो कब होता है, अब आपको बता दूं मैं, जब हमारे यहाँ पर सर्दी पड़ रही होगी। समझ में आया, जब हमारे यहाँ पे सर्दी पड़ रही होगी वहाँ पर क्या हो रहा होगा, पूरा क्या होगा, सूर्य दिखाई देगा, ठीक है। जब हमारे यहाँ सर्दी, मतलब कि अप्रॉक्सीमेटली इसको मान सकते हैं हम लोग नवंबर दिसंबर, इस तरीके से, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक। आई होप कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है आपका, ठीक है। ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, इसको भी समझते चलेंगे हम लोग, कंफर्म करते चलेंगे यहाँ पे, ठीक। तो यहाँ पे जरा देख लेते हैं फिर, एक्टिव वॉल्केनो भी यहाँ पर मिलेगा आपको, नोट डाउन करते चलिएगा फटाफट। यहाँ पे क्या मिलेगा सर आपको, एक्टिव वॉल्केनो भी मिलेगा, ठीक है। जैसे जिसको हम लोग बोल देते हैं माउंट अल्ब्रुस, माउंट, ठीक है, एब्रुस। क्लियर हुआ, चलो क्लियर है। अब यहाँ पर it's a invaded continent by the USA, ठीक है। यूएसए ने इसको इन्वेड किया हुआ है, यहाँ पे एक तरीके से संस्थान बनाए हुए हैं। हाईएस्ट पीक जो है इसकी है, जो हाईएस्ट पीक जो है इसकी, समझना, जिसकी हाईएस्ट पीक, सबसे ऊंची चोटी जो है इसकी, सबसे ऊंची चोटी जो है वो कौन सी है, ठीक है, विजन मैसिफ। क्या है सर, विजन मैसिफ है यहाँ पे हाईएस्ट पीक, यहाँ पर हम लोग बात करते हैं। और यहाँ पर देखो ऑब्वियसली बात है, हम लोग साउथ पोल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे कहीं ना कहीं हम लोग मिनिमम टेम्परेचर के बारे में भी जानेंगे, ठीक है। जो मिनिमम टेम्परेचर यहाँ पे पड़ा, ठीक है, अभी तक का जो रिकॉर्ड किया गया है वो कहाँ पर रिकॉर्ड किया गया है यहाँ पे, ठीक है, वो रिकॉर्ड किया गया है, जल्दी से यहाँ पे बात कर लेते हैं, ठीक, रशियन स्टेशन पे किया गया है, रशियन स्टेशन जो था वहाँ पर किया गया। It's almost minus eighty degree centigrade, ठीक है, अभी बता दूंगा आपको। और जो यहाँ पर टेम्परेचर की बात कर ली जाए, ठीक है, रशियन स्टेशन, ठीक है, यहाँ पर जो एक तरीके से सबसे बोल सकते हो सर मिनिमम टेम्परेचर की बात कर ली जाए, ठीक है, तो वो जो पड़ा वो कहाँ पे पड़ा, वॉस्टॉक पे। वॉस्टॉक, वॉस्टॉक क्या है, एक प्रकार से रशियन स्टेशन ही है, ये ऊपर ही लिख रहा था मैं, ठीक है। वॉस्टॉक क्या है सर, रशियन स्टेशन ही है।
ठीक है। और यहाँ पर जो टेम्परेचर पड़ा है वो कितना है सर, 89 डिग्री सेंटीग्रेड ऑलमोस्ट, ठीक है, 89 degree centigrade almost. I hope यहाँ तक क्लियर हो रहा है, जल्दी बताओ, ठीक है। अब इंडिया के भी यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं, ध्यान सुनना, ठीक है। मैंने वहाँ पे एक एक शब्द लिखा था, यहाँ पे आपने देखा होगा अगर मैप में, इंडिया का एंटार्क्टिक मिशन, तो यहाँ पर काउंट करके देख लेते हैं जरा इंडिया का, जो इंडिया से रिलेटेड यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं आपसे। देखिए क्वेश्चन कहीं से भी आ सकते हैं अगर आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, क्योंकि देखो बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, ठीक है। तो जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं इंडियन रिसर्च सेंटर, इंडिया के रिसर्च सेंटर की जब हम लोग बात कर रहे होते हैं, ध्यान सुनना, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर पहले तो बात जानते हैं इंडिया ने यहाँ पर एंटार्क्टिका ट्रीटी को कब ज्वाइन किया। तो इंडिया ने एंटार्क्टिका ट्रीटी को, ठीक है, यहाँ पर कब ज्वाइन किया था, ठीक है, एक अगस्त को, ठीक है, फर्स्ट ऑफ अगस्त 1983, ठीक है, फर्स्ट ऑफ अगस्त 1983। उसके बाद में हम लोग यहाँ पर क्या हो गए थे, एज अ मेंबर बन चुके थे इस ट्रीटी के हिसाब से, फिफ्टींथ मेंबर, इस ट्रीटी के हिसाब से फिफ्टींथ मेंबर बन गए थे कब सर, ठीक है, इसी सितंबर में, इसके 1983 में अप्रूवल के बाद, मतलब और भी जो मेंबर्स होते हैं वो अप्रूवल देंगे ना। तो इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर अपने रिसर्च प्रोग्राम्स स्थापित किए। देखिए सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे स्थापित किया दक्षिण गंगोत्री, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है दक्षिण गंगोत्री। अभी देखिए ये पहले काफ़ी हद तक बहुत, ये जो सेंटर था काफ़ी अच्छा काम कर चुका था, लेकिन बहुत आउटडेटेड हो गया था, तो इसको क्या कर दिया गया, अभी आउटडेट कर दिया गया है, आउटडेट कर दिया गया है। बट ये वहाँ पर इसका, इससे भी काम लिया जाता है, इससे भी क्या काम लिया जाता है, वीक सप्लाई का हो गया इसका, तो इसको सप्लाई बेस की तरह काम किया जाता है, मतलब एज आ वेयर हाउस या स्टोरेज हाउस, ठीक है, सप्लाई बेस की तरह काम किया जाता है। कब बनाया गया था इसको, इसको बनाया गया था 1983 में ही, यहाँ पर हम लोगों ने इसको, सॉरी 84 में इस्टेब्लिश कर लिया था, समझ में आ रहा है, 1984 में इस्टेब्लिश कर लिया था। इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे स्थापित किया क्या सर, मैत्री, ठीक है, मैत्री स्थापित किया, और आज इसको स्थापित हुए 30 साल हो चुके हैं। तो जरा मुझे बताना कितने साल पहले किया गया था। उसके बाद अभी रिसेंटली, जो रिसेंटली हम लोगों ने यहाँ पर स्थापना की है वो किसकी की है, वो करी है यहाँ पर भारती की। भारती सब ये रिसर्च सेंटर के नाम है, सारे रिसर्च सेंटर के नाम है। कब किया सर, 2015 में किया है, बहुत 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 महत्वपूर्ण है। इन सब का मैनेजमेंट, इन सब का मैनेजमेंट जो है वो मैनेजमेंट कौन देखता है अगर हम बात करते हैं तो नेशनल सेंटर फॉर पोल्स या polar, for polar and ocean research, ठीक है, ये संस्थान करता है। और इस संस्थान की एक खास बात क्या है, ध्यान सुनना, ठीक है, ये संस्थान किसके अंडर आता है, ये संस्थान आता है आपका किसके अंदर, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आता है। तो इंपॉर्टेंटली बताइए मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के मिनिस्टर कौन है इस समय? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के मिनिस्टर कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन, हेल्थ मिनिस्टर भी हैं ये, आप सभी को पता होगा, ठीक है। डॉक्टर हर्षवर्धन बहुत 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 महत्वपूर्ण हो जाएगा यहाँ से आपके लिए ये जानना। और उसके बाद हम लोग यहाँ पर बात करते हैं जरा, इसके बाद हम लोग यहाँ पर अगर बात करें तो national centre for polar and ocean research. अब यहाँ पर अगर चीज़ें देखते हैं ओशन रिसर्च के बाद में, तो ये क्या हुआ सर, 1998 में इसको बनाया गया है, ताकि इसका पूरा सप्लाई यहाँ पर किस तरह से पहुँचाना है, यहाँ पर लॉजिस्टिक्स कैसे पहुँचाना है, यहाँ पर रिसर्च कैसे करनी है, कोऑर्डिनेशन कैसे करना है, उस सारे प्लान को एग्जीक्यूट भी कैसे करना है, वो ये इंस्टीट्यूट करता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है सर? इसका हेडक्वार्टर गोवा में है। बहुत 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 महत्वपूर्ण। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे सर? गोवा में है। गोवा की कैपिटल क्या है सर? पणजी। और गोवा सबसे, अ, अगर यहाँ पे बात करिए एरिया वाइज, ठीक है, एरिया वाइज सबसे छोटा राज्य है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, सबसे छोटा राज्य। चलिए क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। चलिए एरिया वाइज है पॉपुलेशन वाइज है, जरा कंफर्म करिएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं जरा। दक्षिण गंगोत्री, यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, एक तरीके से माइक्रोस्कोपिक, अ, बहुत सारे चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पर स्थापित करी हैं। चलो देख लेते हैं इसके बाद हम करीबन करीबन यहाँ पर हम लोग देख के चलें तो यहाँ पर 14 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, कोई भी कंट्री नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। Antarctica is not only the coldest place but earth का सबसे ड्राइएस्ट प्लेस भी है। अच्छा, ड्राइएस्ट क्यों बोला जा रहा है? देखिए जहाँ पर रेनफॉल नहीं होता है ना उसको ड्राइएस्ट बोल देते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं है रेन, कोई रेन नहीं होती है, ठीक है, रेनफॉल नहीं होता है। और ड्राइएस्ट बोलते हैं यहाँ पर काफ़ी हद तक बोला जाए तो विंडीएस्ट है, सबसे तेज विंड्स चलती हैं। आपको पता है सिर्फ पोलर विंड्स चलती हैं यहाँ पे, पोलर विंड्स चलती हैं। और ये जो पोलर विंड्स चलती हैं इनको यहाँ पर क्या बोलते हैं सर? पोलर ईस्टर, ईस्टर्लीज बोलते हैं। याद आया आपको, मैंने पढ़ाया होगा। दूसरी बात यहाँ पर अगर बोला जाए 75% ऑफ द वाटर जो है दुनिया का, दुनिया का सबसे ज़्यादा आइस यहीं पर स्थित है, और 70% जो दुनिया का फ्रेश वाटर है यहीं पर स्थित है। अगर यहाँ पर बोलो सर तो ऑब्वियसली बात है हमको पानी की कमी है नहीं, ऐसा नहीं है। अगर इस जैसे क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे क्या कर होगा, पृथ्वी का टेम्परेचर भी बढ़ेगा। टेम्परेचर जो होगा वो कहीं ना कहीं इंक्रीज होगा पृथ्वी का। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा वैसे वैसे ये जो आइस कैप्स हैं ये क्या करेंगी, ये मेल्ट कर जाएंगी। जैसे ये मेल्ट यहाँ पर करेंगी, ध्यान सुनना, जैसे ये यहाँ पर क्या करेंगी सर, मेल्ट करेंगी, वैसे ही क्या होगा, जल स्तर जो होगा, जो अलग अलग जो ओशंस है हमारे पास में, चाहे हम बात कर लें पैसिफिक ओशन, चाहे हम अटलांटिक ओशन, चाहे हम इंडियन ओशन, चाहे सदर्न ओशन की बात कर लें, तो इनका या आर्कटिक ओशन की बात कर लें, इनका जो भी जल स्तर होगा नॉर्मल से वो क्या हो जाएगा, उठ जाएगा। ऑब्वियसली बात है अगर ज़रा नॉर्मल से उठा तो जो बहुत छोटे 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 महा सॉरी द्वीप देश हैं या द्वीप हैं वो तो क्या हो जाएंगे, सबमर्ज हो जाएंगे, वो सबके सब डूब जाएंगे। तो ये बड़ा कंसर्न विषय है, बहुत ज़्यादा ये चिंता का विषय है, बड़ी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो जाएगी। White situation, sorry white continent बोल देते हैं, फ्रोजन हम लोग बात कर चुके हैं। 1940 में इसको क्या कहा जाता था, टेरा ऑस्ट्रियालिस, ठीक है, इनकॉग्निटा, मतलब इसको अननोन आइलैंड बोला जाता था। फिर उसके बाद में यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, ठीक है, Australia Antarctica sees half year of light and half year of complete darkness, ये हम लोग बात कर ही चुके हैं। और यहाँ का जो समर मंथ चलता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है सदन में है, तो मैंने आपको क्या बताया, हम पीछे होते हैं और ये सामने होता है। जब ये सामने होता है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर क्या होगा, जब हमारे यहाँ पर विंटर्स होंगे, जिस टाइम पे यहाँ पर विंटर्स होंगे उस टाइम में यहाँ पर समर्स होगा, तो ऑब्वियसली बात है दिसंबर से फरवरी यहाँ पर समर्स होगा, ठीक है, और मार्च से सितंबर यहाँ पर क्या होगा, एक प्रकार से नाइट होगी, क्योंकि हमारे यहाँ पे समर्स होगा। क्लियर? तो ये सारी बातें हम लोग कर चुके हैं, जरा देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। समर्स में यहाँ का जो टेम्परेचर है, ध्यान सुनना, समर्स में, गर्मियों में जो सराउंडिंग है ना, ये सराउंडिंग है ये, ठीक है, इस सराउंडिंग में यहाँ पे टेम्परेचर कितना हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, minus thirty two, sorry thirty five, ठीक, वही इंटीरियर में टू डिग्री सेंटीग्रेड समर्स में, क्योंकि सूर्य की किरणें पड़ रही होती हैं, ठीक है, अराउंड। फिर यहाँ पर बात करें जाए विंटर्स में, यहीं पे वही टेम्परेचर चेंज हो जाता है, कोस्टल रीजन पे चेंज हो जाता है। फिर यहाँ पर हम लोग बात करें सबसे कम टेम्परेचर हम लोगों ने यहाँ पर रिकॉर्ड किया गया है अर्थ पे, कहाँ पर सर, वॉस्टॉक में। अभी मैं बता के आ रहा हूँ आपको, ठीक है, वॉस्टॉक रशियन स्टेशन है ये, ठीक है, रशियन स्टेशन है। और मुझे ये बताइएगा सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर कहाँ पर रिकॉर्ड किया हम लोगों ने, हाईएस्ट टेम्परेचर, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये अपने आप में, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बिकॉज ऑफ शॉर्ट एक्सट्रीम, ठीक है, फ्लोरेसेंट, यहाँ पर ऑब्वियसली बात है समर्स में यहाँ पर पेरिफेरी के रूप में पूरी आइस दिखाई देती है, आइसी आइस है। ऑब्वियसली बात है आइस होने की वजह से कोई भी चीज़ अगर यहाँ पर फ्रीज हो गई तो वो जल्दी ख़राब नहीं होगी, ख़राब इन द सेंस उसका डीके नहीं होगा, ठीक है, डीके नहीं होगा। फिर यहाँ पे कोई टाइम जोन नहीं है इसके पास में, तो मैक्सिमम टाइम जोन किसके पास में है, मैक्सिमम टाइम जोन किसके पास में अगर हम लोग बात कर लें, ठीक है, फ्रांस के पास में है सबसे ज़्यादा, किसके पास में सर, फ्रांस के पास में है। फिर यहाँ पर आप यूएसए की बात कर लेते हो या यहाँ पर आप रशिया की बात कर लेते हो, क्योंकि रशिया बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ, पूरा यूरोप और पूरा आपका एशियन वाले साइबेरिया वाले पार्ट पे है। फिर यहाँ पर बात करें जाए तो largest animal land, sorry land animal यहाँ पर जो दिखाई देता है वो एक प्रकार से क्या है, एक इंसेक्ट है, एक छोटा सा इंसेक्ट है, ठीक है, जिसको यहाँ पर क्या कहता है, बेल्जिका एंटार्क्टिका कहा जाता है। उसके अलावा यहाँ पर जो प्रोमिनेंट पाई जाती है वो पाई जाती है क्या, पेंगुइन।
पेंगुइन्स पाई जाती हैं आपको, फ्लाइटलेस बर्ड होती है ये, मतलब ये उड़ नहीं सकती हैं, ठीक है। फ्लाइटलेस बर्ड्स पाई जाती हैं, इनको फ्लाइटलेस बर्ड्स भी बोल देते हैं, फाउंड दिस कॉन्टिनेंट, ठीक है। और यहाँ पर लाइकिन्स एक वेजिटेशन मिल सकता है आपको लाइकिन्स की फॉर्म में, ठीक है। Penguins are the home of the Antarctica, ठीक है। एडल पेंगुइन्स the most common kind of a variety here यहाँ पर जो पाई जाती है। आई होप कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। तो अब मुझे क्वेश्चन बताना यहाँ की रिवर, यस रिवर, यहाँ पर भी एक रिवर है, उस रिवर का नाम मुझे कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करिएगा। चलिए फटाफट आइए ज़रा, आई होप चीज़ें समझ में आई होंगी आप सभी को प्रॉपर वे में, ठीक है। तो ये हमारा आज का कॉन्सेप्ट चला, जहाँ पर हम लोगों ने पहली चीज़ तो काफ़ी लंबे समय बाद आए, मुलाकात हुई, ठीक है, जहाँ पर हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ों को रिवीजन किया। अब रिवीजन में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, रिवीजन में हम लोगों ने पूरा जो है कॉन्टिनेंट की थ्योरी पढ़ी, पूरी कॉन्टिनेंट्स की थ्योरी पढ़ी यहाँ पर। उस थ्योरी के बाद में हम लोगों ने यहाँ पर फिर से रिवाइज़ किया एशिया को, फिर से यहाँ पर रिवाइज़ किया हम लोगों ने अफ्रीका को, फिर से यहाँ पर हम लोगों ने रिवाइज़ किया कहाँ पर, यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका को, ठीक है। फिर हम लोगों ने रिवाइज़ किया यहाँ पर किसको, साउथ अमेरिका को, और फिर हम लोगों ने फिफ्थ कॉन्टिनेंट एंटार्क्टिका को पढ़ा, ठीक है, एंटार्क्टिका को पढ़ा, ठीक, प्रॉपर वे में। नेक्स्ट क्लास में हम लोग यहाँ पर लेके चल रहे होंगे किसको, यूरोप को, यूरोप, और साथ ही साथ में यहाँ पर हम लोग बात कर रहे होंगे किसके बारे में नेक्स्ट क्लास में हम लोग, ठीक है, यूरोप के साथ में ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। इसी के साथ में हमारा कॉन्टिनेंट से रिलेटेड मैक्सिमम मैक्सिमम चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है, कॉन्टिनेंट से रिलेटेड मैक्सिमम मैक्सिमम चीज़ें हो जाएंगी। तो मेरा क्वेश्चन आपके लिए है कि नॉर्वे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, स्वीडन आपको दिख रहा होगा, इवन फिनलैंड भी दिख रहा होगा, तो ये यहाँ पर किस कैटेगरी में आते हैं? यहाँ पे, यहाँ पर एक स्कैंडिनेवियन माउंटेन है तो इसको बोलते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्री। और यहाँ पर क्या है, एक तरीके से ये बाल्टिक सी है, इसके चारों तरफ यहाँ पर ये जो देश पाए जाते हैं, ये तीन देश जो हैं, इस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया, ठीक है, इनको बाल्टिक सी, बाल्टिक यहाँ पर देश कहा जाता है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन है मेरा सर, बाल्कन देश, ठीक है, बाल्कन, बाल्कन कंट्रीज किसको कहा जाता है? और अगर मैं यहाँ पर बोलूँ 1991 में से पहले यहाँ पर यूएसएसआर था, तो यूएसएसआर से कितने देश यहाँ पर नए बने, ठीक है, जो कि यूरोप का पार्ट है, एशिया का पार्ट नहीं, यूरोप का पार्ट है, जो यूरोप का पार्ट है वो कितने देश नए बने। मैं और सिर्फ बात नहीं कर रहा हूँ किसकी, यहाँ पे एशिया की बात नहीं कर रहा हूँ। तो ये आपका दोनों क्या हो जाएगा आज का क्वेश्चन आएगा। सो आई होप आप सभी ने चीज़ें को एंजॉय किया। तो चलिए फिर नेक्स्ट टाइम मुलाकात करेंगे, आप सभी को हैप्पी होली। चलिए thank you, thanks a lot, God bless you all, bye bye and take care. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।